साउथ अफ्रीका में खेले जा रहे सेंचुरियन टेस्ट मैच में टीम इंडिया ने पहले दिन शानदार शुरुआत की। केएल राहुल और मयंक अग्रवाल की ओपनिंग जोड़ी ने शतकीय साझेदारी की और कमाल कर दिया, लेकिन ये साझेदारी जिस तरह टूटी उस पर बवाल हो गया है। मयंक अग्रवाल को जिस तरह L B W आउट दिया गया उसको लेकर अब फैंस गुस्से में हैं। दरअसल टीम इंडिया जब बल्लेबाजी कर रही थी उस वक्त इकतालीसवें ओवर में लुंगी नगीदी ने बॉलिंग संभाली और दूसरी बॉल पर ही उनकी बॉल मयंक अग्रवाल के पैड पर लगी। पहली नजर में बॉल लेग स्टंप से बाहर जा रही थी, साथ ही हल्की सी ऊंची भी थी। ऐसे में फील्ड अंपायर ने इसे not out करार दिया, लेकिन साउथ अफ्रीका की टीम ने इस पर रिव्यू ले लिया। जब थर्ड अंपायर के पाले में बॉल गई तो बॉल ट्रैकिंग में भी स्टंप बजता हुआ दिख रहा था, लेकिन इसके बावजूद तीनों रेड मार्क दिखाई दिए और मयंक अग्रवाल को आउट करार दिया गया। मयंक अग्रवाल भी हैरानगी के साथ वापस पवेलियन लौट गए। मयंक अग्रवाल से जब मैच के बाद इस पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं इस पर अपनी राय नहीं रख सकता हूं, इसीलिए ऐसे ही छोड़ना चाहूंगा, क्योंकि अगर कुछ कहा तो बैड बुक्स में आ जाऊंगा और मेरी मैच फीस कट जाएगी। मयंक अग्रवाल ने अपनी पारी के दौरान एक सौ तेईस बॉल खेली और साठ रन बनाए। मयंक ने नौ चौके जड़े और वो शानदार टच में लग रहे थे। इस तरह आउट दिए जाने के बाद सोशल मीडिया पर भी लोगों का गुस्सा फूटा। पूर्व क्रिकेटर वसीम जाफर ने ट्वीट कर लिखा कि वो बॉल लग ही नहीं रही थी, अंपायर कॉल सबसे सही कॉल थे, मयंक के लिए अनलकी साबित हुआ। कई लोगों ने अंपायरिंग पर सवाल उठाए तो कुछ ने तकनीकी को ही गलत साबित कर दिया। आपका इस पर क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।